ओम शान्ती 21 जन्वरी 2023 प्रातह मुर्ली बाप दादा मदुबन बाबा बोले मीठे बच्चे बाप की दुआएं लेनी हैं तो हर कदम स्रीमत पर चलो चाल चलन अच्छी रखो अर्थात जो बच्चे अपने मात पिता की स्रीमत अनुसार कर्म करते हैं अपनी मात पिता की बात मानते हैं माता पिता से सच्चे होकर रहते हैं तो ऐसे बच्चों को माता पिता की दुआएं लोकिक में भी प्राप्त होती हैं यहां तो पारलोकिक बाप है यहां हमें स्वर्ग की बातसा ही देते हैं सुख सान्ती आनंद प्रेम पवित्रता गुण ग्यान तथा सक्तियों से भरपूर करते हैं वो भी 21 जन्मों के लिए तो बाबा कहते हैं कदम कदम स्रीमत पर चलो चाल चलन अच्छी रखो क्योंकि अब तुम्हें जाना है नई दुनिया सत्यूग में वहां कोई भी एक दो को दुख देता नहीं कोई क्रोध करता नहीं काम की तो बात ही नहीं है पवित्र दुनिया है पावन दुनिया है वहां जाने के लिए तुम बच्चों को मंसा वाचा कर्मना पवित्र बनना है बाबा की दुआएं लेनी है सर्विस करनी है जो बच्चे खुद को संपन संपूर्ण बनाते एक बाप से सच्चा होकर रहते और औरों की भी सर्विस करते ऐसे बच्चों को बाप की दुआएं प्राप्त होती हैं उनकी चाल चलन और कमी कमजोरियों को दूर करने के लिए बाबा की मदद भी मिलती है प्रश्न किया बाबा ने स्यू बाबा की दिल पर कौन चल सकता है स्यू बाबा की दिल पर कौन चल सकता है उत्तर में बाबा समझाते जिनकी गैरेंटी ब्रह्मा बाप लेता है बाबा कहते जिनकी गैरेंटी ब्रह्मा बाबा लेता कि यह बच्चा सर्वी से वुले यह सब को सुख देता मनसा वाचा कर्मना किसी को दुख नहीं देता ऐसे जब यह ब्रह्मा बाबा बोले तब सिव बाबा की दिल पर चड़े अर्थात सिव बाबा हम बच्चों को ब्रह्मा मुक्वनसावली बनाते तो हम ब्रह्मन बन जाते और जब हम बाबा की स्रीमत अनुसार सर्विस करते एक दो को सुख का रास्ता बताते मंसा वाचा कर्मना किसी को दुख नहीं देते तो ब्रह्मा बाबा भी हम बच्चों से खुस होते और हमारी महिमा करते तो बाबा कहते जिन बच्चों की महिमा स्वयम ब्रह्मा बाब करते ऐसे बच्चे ही सिव बाबा की दिल पर चड़ते हैं अगला प्रश्न किया बाबा ने इस समय तुम रूहानी सर्वेंट बाबा के साथ कौन सी सेवा करते हो इस समय तुम रूहानी सर्वेंट बाबा के साथ कौन सी सेवाएं करते हो उत्तर में बाबा कहते सारे विश्व की तो क्या लेकिन पांच तत्वों को भी पावन बनाने की सेवा तुम रुहानी सर्वेंट करते हो इसलिए तुम हो सच्चे सच्चे सोसल्वर कर हमारा पिता परमात्मा निराकार सिव बाबा इस भारत भूमी पर ब्रह्मातन का आधार लेकर हम आत्माओं को तो पावन बनाते ही साथ में पांच तत्वों को भी पावन बनाने की सेवा करते हैं और उस सेवा में हम बच्चों को निमित बनाते तो बाबा कहते अभी तुम बच्चे हो सच्चे सच्चे सोसल्वर कर तुम सर्व आत्माओं को तो पावन बनाते ही हो सारे विश्व को तो पावन बनाते ही हो साथ साथ पाँच तत्व जल वायू आकास प्रत्वी अगनी सभी को पावन बनाने की सेवा करते हो इसलिए तुम हो सच्चे सच्चे सोसल वरकर गीत सुनाया बाबा ने ले लो दुआएं माबाप की ओम शांती बच्चों ने गीत सुना ऐसे तो पारलो बाबा कहते ऐसे तो लोकिक माबाप की दुआएं अनेक लेते हैं बच्चे पाउं पढ़ते हैं माबाप आसिरवात करते हैं यह धिंडोरा लोकिक मा बाप के लिए नहीं पिटाया जाता है, धिंडोरा अर्थात जिसको बहुत सुने, यह तो बेहद के बाप के लिए गाया जाता है, तुम मात पिता हम बालक ते रे, तुमरी क्रपा से सुक गने रे, तो बाबा कहते भारत में ही यह महिमा गाई जाती है जरूर भारत में ही यह हुआ है तब तो गाया जाता है एकदम बेहद में चला जाना चाहिए बुद्धी कहती है स्वर्ग का रचियता बाप एक ही है स्वर्ग में तो सभी सुख है वहाँ दुख का नाम निसान हो नहीं सकता इसलिए ही गाते हैं कि दुख में सुमीरन सब करें सुख में करें न कोई आधा कल्प दुख है तो सभी सिम्रन करते है सत्युग में अथा सुख है तो वहाँ सिम्रन नहीं करते मनुष्य पत्थर बुद्धी होने कारण कुछ भी समझते नहीं है कल युग में तो अथा दुख है कितनी मारा मारी है कितने भी पड़े लिखे विद्वान है परंतु इन गीतों का अर्थ बिल्कुल नहीं जानते गाते हैं तुम मात पिता परंतु समझते नहीं है कि कौन से मात पिता की महिमा है यहा तो बहुतो की बात है न इसवर की संतान तो सभी है परंतु इस समय तो सभी दुखी है सुख घनेरे तो किसको नहीं है करपा से तो सुख मिलना चाहिए अ करपा से दुख होता है बाप तो करपालू गाया हुआ है साधू संतों को भी करपालू कहते हैं अब तुम बच्चे जानते हो भक्ती मार्ग में गाते हैं तुम मात पिता हम बालक तेरे तुमरी करपा से सुक गनेरे यहाँ बिलकुल यतार्त है परंतु कोई बुद्धिवान होगा तो पूछेगा कि परमात्मा को तो गौठ फादर कहा जाता है उनको फिर मदर कैसे कहते हैं तो उनकी बुद्धी जगत अंबा की तरब जाएगी जब जगत अंबा की तरब बुद्धी जाती है तो फिर जगत पिता के तरब भी बुद्धी जानी चाहिए अब ब्रह्मा सरस्वती यह कोई भगवान तो नहीं है यह महिमा उनकी हो नहीं सकती उनके आगे भी माता पिता कहना रौंग है मनुस्य गाते तो परंपिता परमात्मा के लिए हैं परंतु जानते नहीं हैं कि वह मात पिता कैसे बनते हैं अब तुम बच्चों को कहा जाता है ले लो ले लो दुआएं माबाप की अर्थात सुरीमत पर चलो अपनी चाल चलन अच्छी हो तो अपने उपर आपे ही दुआएं हो जाएंगी अगर चलन अच्छी नहीं होगी किसको दुख देंगे मात पिता को याद नहीं करेंगे अथवा दूसरों को याद नहीं कराएंगे तो दुआएं मिल नहीं सकती फिर इतना सुख भी नहीं पा सकेंगे बाप की दिल पर चड़ नहीं सकेंगे इस बाप की ब्रह्मा बाप की दिल पर चड़े तो गोया सिव बाबा की दिल पर चड़े गायन है यही बाबा कहते यह गायन है ही उस मातपिता का बुद्धी उस बेहत के मातपिता तरफ चली जानी चाहिए ब्रह्मा की तरफ भी कोई की बुद्धी नहीं जाती है भल जगत अंबा की तरफ कोई की जाती है उनका भी मेला लगता है परंतु आक्यू पैशन को कोई जानते ही नहीं तुम जानते हो हमारी सच्ची सच्ची माता काइदे अनुसार यह ब्रह्मा है यह भी समझना है याद भी ऐसे करेंगे यह माता भी है तो ब्रह्मा बाबा भी है लिखते हैं सिव बाबा केर आफ ब्रह्मा तो माता भी हो जाती है तो पिता भी हो जाता है अब बच्चों को इस्म पिता की दिल पर चड़ना है क्योंकि इन में ही सिव बाबा प्रवेश होते हैं यह जब गैरंटी देते हैं कि हाँ बाबा यह बच्चा बहुत अच्छा सर्वी से भुले सभी को सुक देने वाला है मनसा वाचा करमना किसी को दुख नहीं देता है तव ही सिव बाबा की दिल पर चड़ सकता है मनसा वाचा कर्मना से जो करो जो बोलो उससे सब को सुख मिले दुख किसको नहीं देना है दुख देने का विचार पहले मनसा में आता है फिर कर्मना में आने से पाप बनता है मनसा तूफान तो जरूर आएंगे परंतु कर्मना में कभी नहीं आओ अगर कोई रंज अर्थात नाराज होता है तो बाप से आकर पुछो बाबा इस बात से हमारे यह नाराज रहते हैं तो बाबा समझाएंगे कोई भी बात पहले मनसा में आती है वाचा भी कर्मना ही हो गया अगर बच्चों को मा बाप की आसिरवाद लेनी है तो स्रीमत पर चलना है यह बड़ी गुई ये बात है जो एक को ही माता पिता कहते है यह ब्रह्मा बाप भी है तो बड़ी मा भी है अब यहा बाबा किसकी मा कहे? इस मा की तो कोई मा हो नहीं सकती जैसे सिव बाबा का कोई बाप नहीं ऐसे इन्हें अपनी कोई मा नहीं मुख्य बात बच्चों को यह समझाते हैं कि अगर मंसा वाचा कर्मना किसको दुख देंगे तो दुख पाएंगे और पद भ्रष्ट हो पड़ेंगे सच्चे साहब के आगे सच्चा रहना है इनसे भी सच्चा रहना है यह दादा ही सर्टिपिकेट देंगे कि बाबा यह बड़ा सपूत है बाबा महिमा तो करते हैं जो सर्विस एवुल बच्चे हैं तन मन धन से सर्विस करते हैं कभी भी किसको दुख नहीं देते हैं, वही बाप, दादा और मा की दिल पर चड़ते हैं, उनकी दिल पर चड़े माना उनके तक्त पर चड़े, हमेशा सपूत बच्चों को यह विचार रहता है, कि हम गद्धी नसीन बने, यही तात लगी रहती है, गद्धी तो नंबर वार आठ हैं, फिर एक सो आठ फिर सोला हजार एक सो आठ भी हैं, परंतु अभी हम उच पद पाएं, ऐसे तो सोपता नहीं, जो दो कला कम हो, गद्धी पर बैठें, सपूत बच्चे बहुत पुरुशार्थ करेंगे, कि हमने अगर अभी लाडले बाबा से सुर्य वंसी का पू अभी अगर विजय माला में नहीं पिरोएंगे, तो कल्प कल्प नहीं पिरोएंगे, यहां कल्प कल्प की रेश है, अभी अगर घाटा पड़ा तो कल्प कल्प पड़ता ही रहेगा, पक्का व्यापारी वहा जो स्रीमत पर माबाप को पूरा फालो करे, कभी किसको दुख उसमें भी नंबर वन दुख है कामकटारी चलाना बाप कहते हैं अच्छा सिरीक्रष्ण भगवानु वाज समझो तो यह वह भी नंबर वन है उनकी बात भी माननी चाहिए तब तो स्वर्ग के मालिक बनेंगे समझते हैं सिरीक्रष्ण भगवान ने स्रीमत से सिक्षा दी है अच्छा उनकी मत पर चलो उसने भी कहा है कि काम महासत्रू है भला उनको जीतो इन विकारों को जीतेंगे तब ही क्रष्ण पुरी में आ सकेंगे अब सिरीक्रष्ण की तो बात नहीं सिरीक्रष्ण तो बच्चा था वह कैसे मत देंगे जब बड़ा होकर गद्दी पर बैठेगा तब वह मत देगा मत देने के लायक बनेंगे तब तो राज्ये चलाएंगे न अब सियू बाबा तो कहते हैं मुझे निराकारी दुनिया में याद करो सिरीक्रष्ण फिर कहेंगे कि मुझे स्वर्ग में याद करो वह भी कहते हैं काम महासत्रू है इन पर जीत पहनो वहाँ विस नहीं मिलेगा तो विस को छोड़ पवित्र बनो यह तो स्रीक्रष्ण का बाप बैट समझाते हैं अच्छा समझो मनुश्यों ने मेरा नाम निकाल बच्चों का नाम डाल दिया है वह भी तो सर्वगुन संपन्न है वह भी कहते हैं गीता में लिखा हुआ है की काम महासत्रू है उसको भी मानते थोड़े हैं उन पर भी चलते थोड़े हैं समझते हैं शौरीक्रष्ण खुद आएं तब हम उनकी मत पर चलेंगे तब तक तो गोता ही खाते रहेंगे सन्यासी आदी कह नहीं सकते कि मैं तुमको राजियोग सिखलाने आया हूँ यह तो बाप ही समझाते हैं और संगम की ही बात है सिरी क्रश्न है सत्योग में उनको भी ऐसा लायक बनाने वाला कोई तो होगा न तो सिव बाबा खुद कहते हैं सिरी क्रश्न और उनके सारे घराने को अब मैं स्वर्ग में ले जाने के लायक बनाता हूँ बाबा कितनी मेहनत करते हैं कि बच्चे स्वर्ग में चल उचपत पाएं नहीं तो पड़े लिखे के आगे जाकर भरी उठाएंगे बाब से तो पूरा वर्षा लेना है अपने से पूछो हम इतने सपूत हैं सपूत भी नंबर वन नंबर वार होते हैं उत्तम मध्यम कनिष्ट उत्तम तो कभी छिपे नहीं रहते उनकी दिल में रहम आएगा हम भारत की सेवा करें सोसल वर्कर्स भी नंबर वार होते हैं कुत्तम मध्यम कनिष्ट कई तो बहुत लूटते हैं माल बेच कर खा जाते हैं फिर उनको सपूत सोसल वर्कर कैसे कहेंगे सोसल वर्कर तो अपने को बहुत कहलाते हैं क्योंकि सोसाइटी की सेवा करते हैं सच्ची सेवा तो बाप ही करते हैं तुम कहते हो कि हम भी बाबा के साथ रूहनी सर्वेंट हैं सारी स्रश्टी तो क्या तत्वों को भी पवित्र करते हैं सन्यासी तो यह नहीं जानते कि तत्व भी इस समय तमो प्रधान है इनको भी सतो प्रधान बनाना है सतो प्रधान तत्व से तुम्हारा सरीर भी सतो प्रधान बन जाएगा बाबा समझाते तो बहुत है परंतु बच्चे फिर भूल जाते हैं याद उनको रहेगा जो औरों को सुनाते रहेंगे दान नहीं कर तो धार्णा भी नहीं होगी जो अच्छी सर्विस करते हैं उनका बाप दादा भी नाम बाला करते हैं यह तो बच्चे भी जानते हैं कि सर्विस में कौन-कौन तीखे हैं जो सर्विस पर हैं वहां दिल पर चड़ते हैं सदेव फालो मा बाप को करना है उनके तक्त नसीन बन जो सर्विस करते होंगे वहां दूसरों को सुख देंगे अपना मुख दरपन में देखो कि बाबा का सपूद बच्चा बना हूँ खुद भी लिखते हैं कि हमारी सर्विस यहाँ चार्ट है बाबा कहते बच्चे खुद भी लिख सकते हैं कि हमारी सर्विस का यहाँ चार्ट है मैं यहाँ यहाँ सर्विस कर रहा हूँ आप जच करू तो बाप को भी मालुम पड़े खुद भी जच कर सकता है कि मैं उत्तम हूँ मध्यम हूँ या कनिष्ट हूँ बच्चे भी जानते हैं कौन महरती हैं, कौन घोडे सावार हैं, कोई भी छेपा नहीं रह सकता बाप को पोता मेल भेजें तो बाबा साउधान भी करें, बिगर पोता मेल भी साउधानी तो मिलती रहती है अब जितना वर्सा लेना है, पूरा पूरा ले लो फिर बाप दादा से भी सर्टिफिकेट मिलेगा, यह बड़ी मा बैठी है, इनसे सर्टिफिकेट मिल सकता है इस वंडरफुल मम्मी को, कोई मम्मी नहीं, जैसे उस बाप को कोई बाप नहीं फिर मम्मा फीमेल्स में नमबर वन है, ड्रामा में जगत अंबा गाई हुई है, सर्विस भी पहुत की है जैसे बाबा जाते हैं मम्मा भी जाती थी, छोटे छोटे गाउं में सर्विस करती थी, सब में तीखी गई बाबा के साथ तो बड़ा बाबा है, इसलिए बच्चों को इनकी समाल रखनी पड़ती है, सत्यूग में प्रजा बहुत सुखी रहती है, अपने महल, गाए, बेल, आदी सब कुछ होते हैं अच्छा, बच्चे खुस रहो, आबाद रहो, ना बिस्रो ना याद रहो, क्योंकि याद तो सिव बाबा को करना है, अपने सरीर को भी फूल जाना है, तो औरों को कैसे याद करें? अच्छा, मीठे मीठे, सिकिल्दे, बच्चो प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते धार्णा के लिए मुख्य सार में बाबा बोले, पहली पाइंट, कोई भी नाराज बाबा कहते, कोई को भी नाराज नहीं करना है, मनसा वाचा कर्मना सब को सुख दे, बाप की और परिवार की दुआएं लेनी है कोई को भी नाराज नहीं करना है, मनसा वाचा कर्मना सब को सुख दे, बाप की और परिवार की दुआएं लेनी है दूसरी पाइंट बाबा कहते, सपूत बच्चा बन, भारत की रुहानी सेवा करनी है रह्म दिल बन, रुहानी सोसल वर कर बनना है, तन मन धन से सब की सेवा करनी है, सच्चे साहिप के साथ सच्चा रहना है सपूत बच्चा बन भारत की रूहानी सेवा करनी है रहिम दिल बन रूहानी सोसल वर कर बनना है तन मन धन से सेवा करनी है सच्चे साहिब के साथ सच्चा रहना है वर्दान दिया बाबा ने वर्दान में बाबा कहते बोल पर डबल अंडरलाइन कर हर बोल को अनमोल बनाने वाले माश्टर सद्गुरु भाव बोल पर डबल अंडरलाइन कर हर बोल को अनमोल बनाने वाले माश्टर सद्गुरु भाव डिटेल में बाबा समझाते आप बच्चों के बोल ऐसे हूं जो सुनने वाले चात्रक हूं कि यहा कुछ बोले और हम सुने इसको कहा जाता है अनमोल महावाक्य महावाक्य ज्यादा नहीं होते जब चाहें तब बोलता रहे इसको महावाक्य नहीं कहेंगे आप सद्गुरू के बच्चे माश्टर सद्गुरू हो इसलिए आपका एक एक बोल महावाक्य हो जिस समय जिस इस्थान पर जो बोल आवश्यक है युक्ती युक्त है स्वयम और दूसरों की बाबा कहते स्वयम और दूसरी आत्माओं के लाबदायक है वही बोल बोलो बोल पर डबल अंडरलाइन करो स्लोगन में बाबा कहते सुब चिंतक मनी बन अपनी किर्णों से विश्व को रोसन करते चलो अच्छा ये थे बाबा के महावाक्य